आप सब लोग यकीनन एनिमे देखते ही होगे। अगर शौक से नहीं तो दोस्तों के सामने कूल लगने के लिए जरूर देखते होगे। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं ट्राई करने जा रहा हूँ आपके और मेरे फेवरेट एनिमेज पे बेस्ड कुछ गेम्स। ज्यादातर ये एनिमे की गेम्स अच्छी नहीं होती अकॉर्डिंग टू मेनी पीपल, तो हम चेक करेंगे कि क्या ये गेम सच्ची में इतनी बुरी है या फिर इन्हें बिला वजह का क्रिटिसिज्म मिल रहा है। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सारे? Now let's start the video. List में हमारी पहली गेम का नाम है one piece bounty rush. Game का कॉन्सेप्ट काफी सिंपल है। गेम में चार चार प्लेयर्स पे बेस्ड दो टीम्स होती हैं जो कि फाइट करती हैं खजाने पे कब्जा करने के लिए, एंड जो टीम सारे जगहों पे पहले कब्जा कर लेती है वो जीत जाती है। पूरे वन पीस में से आपको हर एक करेक्टर खेलने को मिलता है, वो भी हर एक आर्क का अलग अलग। गेम के अंदर आपको काफी डिफरेंट मोड्स भी देखने को मिलेंगे जो कि आस्ता आस्ता खुलती रहती है। गेम खेलते हुए मैंने एक बात नोटिस की जो कि मुझे बहुत इरिटेट की कि गेम के अंदर वॉकिंग का सिस्टम बहुत ही स्लो रखा हुआ है इन लोगों ने, एंड अक्सर तो ये भी नहीं समझ आता कि हमें कौन सा बंदा मार रहा है, हम किसको मार रहे हैं। गेम प्ले के हिसाब से ये गेम बुरी नहीं है, काफी अच्छी है। इसमें अलग अलग मूव्स देखने को मिलते हैं जो कि मारते हुए बड़ा मजा आता है, लेकिन थोड़े टाइम खेलने के बाद ही मुझे ये गेम काफी रिपेटिटिव महसूस होने लग गई। लेकिन गेम मजेदार है, इसलिए इसकी overall rating seven out of ten. अगली गेम आती है इस लिस्ट की सबसे पॉपुलर गेम जिसकी 50 मिलियन से भी ज्यादा डाउनलोड्स हैं, dragon ball legends. और शिट, गलत दिखा दिया। I mean Dragon Ball Legends. Game हम वर्टिकल स्क्रीन पे खेलते हैं, हमें पूरे ड्रैगन बॉल यूनिवर्स के अंदर से अलग अलग कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं एंड फाइट हमारी हमेशा हवा में उड़ते हुए हो रही होती है। गेम के अंदर मल्टीप्लेयर मोड भी है जो कि हम लोग को स्टोरी मोड में काफी आगे जाने के बाद खुलता है। इसकी बाकी गेम्स के कंपेरिजन में ये गेम मैंने सबसे ज्यादा खेली, लेकिन ये गेम मुझे ऐसा इंटरेस्टिंग नहीं लगी। मतलब ये गेम बुरी नहीं है, लेकिन गेम की स्टोरी लाइन काफी बेकार है एंड बिना वजह के ढेर सारे प्रमोशन दिमाग खराब कर देते हैं। लेकिन शायद मल्टीप्लेयर अनलॉक करने के बाद गेम मजे का हो जाता। इस गेम ने भी मुझे इतना इरिटेट नहीं किया एंड ये गेम भी काफी सही थी, तो इसकी भी रेटिंग सेवन आउट ऑफ टेन है। हमारी लिस्ट की नेक्स्ट गेम का नाम है one punch man world. इस गेम ने जितना मेरा दिमाग खराब किया ना उतना किसी गेम ने नहीं किया। मैंने जाके साइज चेक किया 155 एमबी में, मैं खुश हो गया। लेकिन गेम डाउनलोड करने के बाद इसके लिए स्टोरेज पूरी करने के लिए मैंने blood strike, high energy heroes, Amikin survival, psycho world, last world और पता नहीं कितनी गेम्स डिलीट की। उसके बाद जाके फाइनली ये गेम डाउनलोड हुई एंड जब डाउनलोड करके रिकॉर्डिंग करने लगा तो रिकॉर्डिंग के लिए स्टोरेज नहीं बची। कुछ करके आठ नौ मिनट की मैंने रिकॉर्डिंग कर ली ताकि रिव्यू के लिए कुछ पड़ा हुआ हो मेरे पास। चलो अब गेम की बात करते हैं। तो गेम में हमारे पास एक स्टोरी चल रही है जिसके अंदर हम लोग डिफरेंट मिशन कैरी आउट करते हैं। वन पंच मैन के अंदर से हम लोगों के पास डिफरेंट कैरेक्टर्स होते हैं जिन्हों की हम लोग टीम बनाते हैं एंड हर एक कैरेक्टर की अलग अलग मूव्स एंड एबिलिटीज हैं जो कि अलग अलग सिचुएशन में काम आती हैं। गेम खेलते हुए मुझे बिल्कुल मजा नहीं आया, प्रोबेबली इसलिए क्योंकि मैंने वन पंच मैन अभी देखे नहीं है। लेकिन मोबाइल डिवाइसेस के लिए इस टाइप का गेम बनाया है, इस बात के लिए इन लोगों को सैल्यूट है। वो बात अलग है मेरे जैसे गरीबों के लिए नहीं है। तो इसकी फाइनल रेटिंग फाइव आउट ऑफ टेन। और भी प्ले स्टोर पे काफी गेम्स है जो कि मैंने ट्राई आउट करनी थी पर नहीं कर पाया, जैसे कि सेवन डेडली सिंस की ये गेम जो कि इंस्टॉल तो मैंने कर ली पर ओपन नहीं हो रही थी। ब्लैक क्लोवर की गेम जो कि मैंने इसलिए नहीं खेली ताकि मुझे स्पॉयलर्स ना मिले क्योंकि मैंने अभी भी देखना स्टार्ट किए। एंड नारुतो की गेम जो कि मुझे देखने में काफी फजूल लग रही थी, अब पता नहीं कैसी। अगर आप लोगों ने खेली तो मुझे कमेंट में बता देना कि कैसी है। चलो तो फिर बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट गेम की तरफ।
मैं तो attack on titan की गेम देख रहा था, साइटामा कहाँ से आ गया? इस गेम का नाम है टाइटन स्ट्राइक, जो कि attack on titan की कोई ऑफिशियल रिलीज नहीं है, लेकिन फिर भी इसके 100 के प्लस डाउनलोड्स हो चुके हैं। गेम में बहुत single player and multiplayer modes available हैं, जिसमें से मल्टीप्लेयर मोड कोई खेलता नहीं है, पर सोलो मोड में हम लोग को तीन ऑप्शंस देखने को मिलते हैं और तीन डिफरेंट मैप्स भी। गेम के अंदर फ्लाइंग मैकेनिक एंड रोप्स वाले मैकेनिक अच्छे से इंप्लीमेंट किए हुए हैं। गेम में स्टोर और स्किन्स की भी जगह है, जिधर जाकर मैंने चेक नहीं किया। एनीवेज तो गेम बुरी नहीं है, लेकिन थोड़े टाइम बाद ही काफी रिपेटिटिव महसूस होने लग जाती है, जिसकी वजह से बोरिंग हो जाती है। तो इसकी रेटिंग सिक्स आउट ऑफ टेन। हमारी नेक्स्ट गेम का नाम है solo leveling arise. गेम के ग्लोबल लॉन्च को भी खाली दो महीने हुए एंड इसके 10 मिलियन डाउनलोड्स ऑलरेडी हो चुके हैं। इस गेम का स्टाइल भी वन पंच मैन जैसा है, जिसमें हमारे पास एक स्टोरी चलती है जिसको हम लोग फॉलो करते रहते हैं। इसमें हम लोग अपनी टीम भी फॉर्म करते हैं, जिनके कैरेक्टर्स की अपनी अपनी साइड स्टोरीज भी होती हैं। इस सब के अलावा हम अलग अलग डंजन्स में जाते हैं, जहाँ पे हम मॉन्स्टर्स और बॉसेस को मारने के बाद वेपन्स, मटीरियल्स एंड आर्मर्स हम लोगों को मिलते हैं, जो कि हम अपने कैरेक्टर्स पर यूज करके उन्हें अपग्रेड करते हैं। इस गेम की टोटल ऑफ सिक्स वीडियोस मेरे चैनल पर मौजूद है, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। ये गेम भी रिपेटिटिव हो जाती है थोड़े टाइम के बाद, लेकिन ये फिर भी काफी मजे की रहती है, इसलिए इसकी रेटिंग एट आउट ऑफ टेन। इन पांचों गेम्स की जो जो रेटिंग मैंने बताई है सारी मेरे ओपिनियन पे बेस्ड है। आप लोग खुद भी ये गेम्स खेल कर ट्राई करना है, अगर आप लोगों ने ऑलरेडी खेली हुई है तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आप लोगों को ये गेम्स कैसी लगी हैं। ये वीडियो छोटी इसलिए क्योंकि एक भाई का सजेशन आया था कि वीडियोस थोड़ी सी छोटी बनाया करूं। Let's see कि छोटी वीडियो से क्या फर्क पड़ता है। वैसे भी इसके अंदर कुछ ऐसा खास कंटेंट नहीं था मेरे पास देने को। अगर यहाँ तक देख ली तो दिल से शुक्रिया। आप चलो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जाने से पहले एक बात कहना चाहूंगा, एनिमे कार्टून होता है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अपना ढेर सारा ख्याल रखना, भाई को दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज।